Hello everyone and once again welcome to WSQ Tech YouTube channel में हूँ मर्तस्कियों दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूँ आप से Trust Flow and Cetation Flow के बारे में बात करेंगे कि Trust Flow and Cetation Flow किस तरीकी की matrices है और इनसे हमें क्या information मिलती है तो पहले गाइस मैं आपको यह बता दू कि Trust Flow और Cetation Flow जो matrices हैं Majestic Dollar डेवलप की गई है यह हम कहें Majestic की Trademark matrices है ठीक है जिस तरीके से हम देखते हैं Moz की अपनी Trademark matrices हैं DA होती है Domain Authority PA हम लोग चक करते है Page Authority तो जिस तरीके से Moz की अपनी Trademark matrices हैं उसी तरीके से Majestic Platform के Majestic Tool की भी अपनी Trademark matrices तो बात करेंगे कि आखिर यह जो Trust Flow होता है यह हमी क्या बताता है और जो Cetation Flow है वो हमें क्या बताता है यहाँ पर मैंने देखो Basic से Definition लिख रखे Trust Flow is a metric Trademarked by Majestic that analysis how trustworthy a site is by measuring is quality तो quality के analysis करती किस तरीके से करती है मैं आपको बता दूँ Suppose करते हैं कि यह आपकी website है कोई ठीक है अगर यह आपकी website है और इस website को अलग-अलग platform से links मिल रहा है यह हमारा link 1 यह link 2 यह link 3 यह link 4 अगर यह जिस भी platform से links मिल रहा है यह links relevant है हमारी website के content के यह जो content है उसी के relevant यहाँ पर भी content है तो यहां से links मिल रहा है यह link हमारी website पर redirect हो रहा है अगर ऐसा case है तो हम क्या मानेंगे कि यह trustworthy link है यह अच्छा link है यह quality link है तो जैसे हमें quality links मिलते जाएंगे हमारी website के उपर हमारी website का trust flow जो है trust flow वो increase हो जाएगा इसलिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि how trustworthy a site is by measuring its quality ठीक है तो अब यह दोनों तरीके से काम आ सकती किस तरीके से अगर आपकी website है तो आप उसका भी test flow चेक कर सकते है ठीक है कि हमारी website का test flow कैसा है अच्छा है यह खराब है दूसरी बात मैं आपको बता दूँ यह एक index है यानि कि एक number में represent होता ह जिसकी value होती है 0 से 100 के बीच में ठीक है 0 से 100 के बीच में आपको score मिलेगा जिससे पता चलता है आपका trust flow अच्छा है यह खराब है जनरली 15-20 से अगर उपर है तो ठीक है average माना जाता है 15-20 से उपर trust flow है तो average माना जाएगा क्योंकि बहुत high quality super quality links फोड़ा सा मिलना मुश्क है यह quality links होंगे तभी यहाँ पर आपकी website का trust flow increase होगा तो आपकी website के लिए तो यह बात हो गई अगर आप किसी website से backlink लेना चाहते हो तो उसका भी आप trust flow चेक कर सकते हो जैसे suppose करते हैं आप यहाँ पर backlink create करना चाहते थे कोई website थी यह link 4 है यह आपने बना रखें अब यह link 5 बनाने का number आया तो इस website का भी आप चाहते है तो trust flow calculate कर सकते हैं इस website का भी trust flow देख सकते हैं majestic tool पर आप जाएंगे तो वहाँ पर आप आप देख सकते हैं कि इस website का trust flow कितना है ठीक है अगर इस website का trust flow अच्छा है जैसमनी यह बताए कर 20 से उपर आपको दिख रहा है तो बनाई गई है majestic तो दौरा तो यह हो गई एक trust flow की बात अब बात करते है citation flow की citation flow और trust flow एक ही साथ आपको दिखते हैं अगर आप जाएंगे majesty के dashboard में जाएंगे तो आप देखेंगे actually यह थोड़ा सा premium tool है free में आपको उतनी नहीं मिलेगी जितना आप चाहें कि query कर लें था रहा है तो एक या दो ID से आप यह करके देख लेंगे तो आपको एक idea लग जाएगा आपको knowledge में आपकी gain हो जाएगा कि trust flow और citation flow नाम की भी matrices हैं आप हमेशा rely करते हैं DA के उपर और PA के उपर वह हमें free में दिख जाता है actually इसलिए थोड़ा सा हम लोग उसको convenient भी बानते और उसके through हम देख लेते हैं तो चलिए आप बात करते हैं citation flow की जिस तरगे से वो है quality का measurement यह actually volume का measurement अब volume का measurement क्या है जितने high number of links होंगे उतना इसके citation flow यानी CF increased होगा हाँ एक और मैं आपको बात बता दू कहीं कहीं पर यह TFO CF भी लिखा जाता है SEO language में इसको TFO CF से भी website का citation flow ज्यादा होगा ठीक है बट citation flow इस बात की guarantee नहीं देता है कि वो links जो है quality links होंगे या नहीं होंगे citation flow का मतलब यह है कि number of links ज्यादा होंगे ठीक है अब एक और बात यहाँ पर करते हैं कि अगर हमने बात करी है यहाँ पर number of links ज्यादा होंगे और यह भी हमको पता है क् आपर सारे links quality links हो नहीं सकते ठीक है तो क्या एक ratio है मतलब कितने जो है हम कहें trust flow होना चाहिए कितने number का कितना score होना चाहिए trust flow का कितना score होना चाहिए अगर हम कहें citation flow का इनके बीच का कोई ratio है या नहीं है ठीक है क्योंकि यह possibility नहीं है suppose करते हैं आपको 10 link मिले तो मैंने मान लिया कि मेरा जो citation flow हो 10 का है तो 10 होगे 10 link जब तक quality नहीं होंगे तब तक हमारा जो trust flow है वो 10 का नहीं आएगा रहा हमको 10 link मिले यह तो हो गया हमारा citation citation flow क्योंकि यह numbers को denote करता है 10 link मिले और हमने अपना citation flow मान लिया कि 10 है यह एक random मैं मान रहा हूँ ज़रूरी नहीं दसी का score मिले कि मैंने कुछ भी मान सकता हूँ मैं मैंने मान लिया कि 10 number मुझे मिल रहा है 10 link से ठीक है अब दसों के 10 link जब तक quality links नहीं होंगे तब तक मेरा trust flow 10 का नहीं होगा ठीक है बात समझ में आ रही है और यह possible नहीं है और यह impossible जैसा है क्योंकि 10 links हमको मिले और दसों के 10 links मुझे quality links मिल जाए यह बड़ा मुश्किल है तो आखिर क्या ratio होना चाहिए क्या ideal ratio है अगर हम इसकी बात करें तो यह तो ratio हो गया भाई इस तरीके से one का ratio इतना ratio तो Google का भी नहीं है अगर आप जाएंगे Google का ratio भी चेक करेंगे तो वह भी लगबाग Google का ratio कितना आता है कि अगर Google के एक link है तो वो एक citation flow है और एक अगर जो है trust flow है तब जाके इनका ratio 1 बनेगा यह 10 है 10 है तब जाके 1 बनेगा यह 100 है 100 है तब जाके 1 बनेगा एक मैं ने मैंट्रिक ले लिए जनरल मैंट्रिक मैंने आप लिए कोई नंबर नहीं लिए अगर नंबर समझना चाहे तो इस तरीके से समझ लीडिया अगर इसी तो अब दूसरी बात ये भी है कि जैसे जैसे आपका ट्रस्ट फ्लो इंक्रीज होता है वैसे वैसे आपका साइटेशन फ्लो भी इंक्रीज होता है क्योंकि ट्रस्ट फ्लो इंक्रीज होने का मतलब कि आपको लिंक्स मिल रहा है अगर आपको लिंक्स मिल रहा है तो डेफिनि links मिलना है लेकिन इसका मतलब यह थोड़ी ना हुआ कि वो सारे links quality links होंगे ठीक है तो citation flow का increase होना इस बात की guarantee नहीं है कि trust flow भी increase होगा लेकिन trust flow का increase होना इस बात की guarantee है कि citation flow भी increase होगा ठीक है अब अगर मैं कुछ ideal आप बात करूँ कि जो है ideal ratio कितना होना चाहिए तो यह आप इस ratio को मान लें कि 50-50% भी अगर हो रहा है तो बहुत अच्छा है बहुत अच्छा ratio है अगर आपका ratio जो है 50-50% का divide हो रहा है यह 50% आपके citation flows है और 50% आपका जो value है वो मिल रही आपको trust flow से तो आप मान लीजिए ठीक चल ठीक है यानि 10 links अगर आपको मिले और 10 links में से अगर आपको 5 links भी जो है अच्छे quality links मिलते है तो हम मानेंगे 50% का ratio हो जाता है यहाँ पर ठीक है इसको इस तरीके से आप चाहे तो calculate कर सकते है यह से trust flow हमने लिख दिया trust flow हो गया हमारा trust flow को मैं लिख देता हूँ यहाँ पर 5 ठीक है और citation flow हो गया 10 तो यह 1 over 2 हो जाएगा ठीक है तो इस तरीके के ratio आप calculate कर सकते है यह ratio बन सकता है ठीक है तो यह possibility है 50% का हो रहा है तो ठीक है यानि कि 10 citation flow के number 10 आ रहे है और trust flow 50 है तो ठीक है citation flow के number 80 आ रहे है trust flow 40 है बहुत बढ़ी है citation flow का number आ रहा है हमारा 40 trust flow है 20 बहुत अच्छा है ठीक है तो यह आप ratio एक बार मान सकते बढ़ा ideally 1 का ratio होना possible नहीं है तो बहुत से लोग जो है वो rely करते हैं DA PA के उपर ऐसा रही हो भी आपको बहुत अच्छी information देते हैं बट और भी mattresses हैं मेरे वीडियो बनाने का purpose यही था कि मैं आपको यह बता पाऊँ कि और भी mattresses हैं DA PA से मिलती जुलती दिन को आप देख सकते हैं समझ सकते हैं और उनसे कुछ फाइदा ले सकते हैं थोड़ी सी एक problem है जो मैं इस वीडियो के end में उपको बता रहा हूँ वो यही यह कि majestic आपको free में बहुत ज़्यादा services नहीं देता है group by SEO वाले tools है तो उसका मुझे idea नहीं है मैं उसको ज़्यादा promote भी नहीं करता हूँ या मैं उसकी ज़्यादा बात भी नहीं करता हूँ दोस्तो आशा करता हूँ यह matrices आपको समझ में आएंगी पसंद आएंगी मिलते है next video में till then a very good bye